हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ दोस्तों Afghanistan vs Pakistan के बीच जो दोस्तों जो है जो फर्स्ट टी ट्वेंटी होने वाला है, उस फर्स्ट टी ट्वेंटी के दोस्तों की Match Prediction जो मुकाबला है चौबीस मार्च की रात को साढ़े नौ बजे खेला जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें और जितने भी मेरे चैनल हैं दोस्तों टेलीग्राम के, उसके जो मेरा जो सॉल्यूशन के चैनल्स हैं दोस्तों उसका लिंक आपको मेरे टेलीग्राम में मिल रहा होगा, ज्वाइन हो जाइए फाइनल प्रेडिक्शंस के लिए, ठीक है गाइस। और मेरा जो दूसरा चैनल है डॉली बैटिंग टिप्स, उसका लिंक मैं जब भी डाला करूँ अपने टेलीग्राम चैनल्स में तो ज्वाइन हो जाया करिए, क्योंकि मेरा ही चैनल है और ये आप सभी का काम है कि जितने मेरे चैनल हैं तो जरूर ज्वाइन हो, खासतौर डॉली बैटिंग टिप्स में तो जरूर ज्वाइन हो जब भी मैं प्रमोट किया करूँ, क्योंकि मेरा ही है, ठीक है गाइस। क्योंकि कोई भी Match Prediction कभी भी मेरे चैनल में किसी भी वक्त आ सकती है, तो अगर आप ज्वाइन नहीं होंगे तो इसमें आपका ही नुकसान है। क्योंकि दो, देखो देखो दोस्तों, डॉली बैटिंग टिप्स हो या Solution hub, जितने भी मेरे चैनल है सब में आपको फ्री में प्रेडिक्शन मिलती है, तो ज्वाइन हुआ करिए, ठीक है गाइस। तो ये जो मुकाबला है खेला जाएगा दोस्तों शारजाह क्रिकेट ग्राउंड में, शारजाह क्रिकेट स्टेडियम यूएई में। और आप सभी लोग जानते हैं गाइस कि पाकिस्तान का शारजाह से एक अलग ही कनेक्शन है, चाहे जावेद मियांदाद हो, नसीम शाह हो, वो छक्का मार के मैच जीतने का गाइस। तो अगर मैं दोनों टीमों के प्लेयरों पर न डालूँ तो पाकिस्तान के पास जो प्लेयर है दोस्तों नसीम शाह है, शादाब खान कप्तान है। मैं पहले बता दूं आपका जो है शाहीन शाह अफरीदी नहीं है इस टीम में, बाबर आजम नहीं है, तो एक तरह से कह लीजिए बी टीम उतारी है पाकिस्तान ने, क्योंकि पीएसएल का पूरा ही टैलेंट है, बड़े बड़े प्लेयरों का नाम दिया, पीएसएल के टैलेंट को जो है आजमा रहे हैं। इमाद वसीम की वापसी हुई है, इसके लिए मुझे बहुत खुशी है, क्योंकि मेरे नज़र में इमाद की जगह बनती है मोहम्मद नवाज से ऊपर। और जिस तरीके से इमाद ने ना पीएसएल में परफॉर्म किया है, हैट्स ऑफ टू हिम यार, क्या ही खेले हैं वो, गजब। और मेरा शुरू से मानना था कि Imad Wasim is far better than Mohammad Nawaz. चलो सेलेक्टरों को समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है। शान मकसूद है, आजम खान, इस बंदे की जितनी तारीफ करूं उतनी कम है। लोग इसको वेट के लिए बोलते थे कि मोटा है मोटा है, अरे यार मोटे होने से क्या होता है, रैंप वॉक थोड़ी ना कराना है क्रिकेटर को। क्रिकेटर है तो रन बनाया बनाता ही है ना। तो आजम खान ने वो प्रूफ किया है और अपने क्रिटिक्स को जो उसे क्रिटिसाइज करते थे उनकी बोलती बंद की है। और मेरे नज़र में आजम खान की तो जगह बनती है, क्योंकि इस वक्त अगर मैं पाकिस्तान का डोमेस्टिक सर्किट की बात करूँ, डोमेस्टिक क्रिकेट की, तो इससे बेटर वाइट बॉल का जो हिटर है वो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है गाइस। और अरशद शफीक है, सईम अयूब, मतलब अगर कोई बोले कि पीएसएल से पाकिस्तान क्रिकेट ने क्या कमाया है तो मैं बोलूँगा सईम अयूब। मतलब यार कितने स्टाइलिश शॉट खोल खेलता है ये लड़का, बहुत अच्छा फ्यूचर है, अगर ऐसे ही खेलते रहे, इनको नज़र ना लगे, और बेहतरीन खिलाड़ी हैं ये।
मोहम्मद रिजवान भी नहीं है इस टीम में, तो बिल्कुल ही तो बेहतरीन खिलाड़ी और पाकिस्तान अपनी ये टीम को खिला रहा है। ठीक है गाइस, सईम अयूब, आजम खान, मोहम्मद हारिस, इस लड़के ने भी बहुत नाम कमाया, फ़हीम अशरफ, तैयब ताहिर, मोहम्मद वसीम जूमर, उसामा मीर, ये भी बहुत अच्छे लेग स्पिनर हैं, हसीबुल्लाह, ये भी, अबरार अहमद। ठीक है गाइस, तो वही अगर मैं अफ़गानिस्तान की टीम पर डालूँ तो राशिद खान, the great Rashid Khan, Rahmatullah Gurbaz, Ibrahim Zadran, Usman Ghani, Najibullah Zadran, Karim Janat, Mohammad Nabi. मतलब मोहम्मद नबी को ना अब रिटायरमेंट ले लेना चाहिए। मैं मानता हूँ कि वो खुद भी सेलेक्टर है, तो इसका मतलब तो ये नहीं है कि जब मर्जी मुंह उठा के अपने आप को ही सेलेक्ट कर लेंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। मुजीबुर रहमान, आपका नूर अहमद, नूर अहमद को मुझे नहीं जमता है गाइस, उसकी जगह पता नहीं ये लोग कईस अहमद को क्यों नहीं खिलाते। फैज़ल हक फारूकी, नवीन उल हक जैसे प्लेयर है दोस्तों। अगर मैं पलड़ा भारी की बात करूँ तो इसमें तो कोई शक नहीं है, भले ही भले ही पाकिस्तान की बी टीम खेल रही हो, पर पलड़ा तो ऑन फॉर्म मुझे पाकिस्तान की टीम का ही पलड़ा भारी लग रहा है। ठीक है गाइस, अब आइए दोनों टीमों के पिछले पांच मुकाबलों में ना डालते हैं। पांच में से तीन जीत कर आ रही है पाकिस्तान और सॉरी अफगानिस्तान, और पांच में से चार जीत कर आ रही है पाकिस्तान। इन दोनों टीमों के बीच जो मुकाबले हुए थे गाइस, पिछला मुकाबला पाकिस्तान जीता था और वो जो बहस हुई थी आसिफ अली से, लेकिन बहुत इंटेंस मैच हुआ था, लेकिन पाकिस्तान जीत गया था नसीम शाह के छक्कों की वजह से। पाकिस्तान जो है दोस्तों अभी तक हारा नहीं है, तीन मुकाबले खेले हैं अफगानिस्तान से, तीनों जीते हैं। पर इस सीरीज़ में मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, पहले ही वीडियो में ये बात बोल रहा हूँ, इस सीरीज़ में एक मैच तो जरूर हारेगा पाकिस्तान। ठीक है गाइस, तीन में से एक तो जरूर हारेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, सारी कायनात भी आ जाएगी ना, तो तीन में से एक मैच तो जरूर पाकिस्तान हारेगा। ठीक है, तो तो गाइज ये तो थी बातें। अब आइए गाइज इन दोनों टीमों के पिछले दस मुकाबलों पे ना डालते हैं परफॉर्मेंस पे। पिछले दस मुकाबलों में जो परफॉर्मेंस पे है दोस्तों, तीस परसेंट अफगानिस्तान का विनिंग परसेंटेज है, साठ परसेंट पाकिस्तान का विनिंग परसेंटेज है, एक सौ चवालीस जो है दोस्तों अफगानिस्तान का एवरेज स्कोर है, एक सौ उनचास पाकिस्तान का एवरेज स्कोर है, एक सौ पचहत्तर रन जो है दोस्तों अफगानिस्तान का एवरेज स्कोर है, हाईएस्ट स्कोर है सॉरी पाकिस्तान का एक सौ पचासी हाईएस्ट स्कोर है, एक सौ ग्यारह रन अफगानिस्तान का लोएस्ट स्कोर है, नाइन्टी फाइव रन जो है दोस्तों पाकिस्तान का लोएस्ट स्कोर है। ठीक है गाइस, अगर मैं सेशंस की बात करूं तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस ग्राउंड पर जो पिछले कुछ मुकाबले हुए हैं, दिल्ली कैपिटल्स ने एक सौ इक्यावन बनाए थे, एम आई मुंबई इंडियंस ने एक सौ बावन बना दिए थे गाइस। ठीक है, फिर आपका जो दूसरी टीम है एस डब्ल्यू जो थी, अभी जो मैच हुआ था उसमें एक सौ सात बनाए थे। फिर जो अपनी दूसरी टीम है एक सौ आठ बना गई थी, ठीक है, फिर एक सौ अड़तालीस, फिर एक, तो गाइस पहले क्या होता था, यहाँ पे छोटी बाउंड्री होती थी तो चेज ही होता था, ठीक है। पर अभी जो बिफोर कोविड जो आईपीएल हुआ था, कोविड के बाद 2021 में, उसके बाद ये पिच स्लो हो गई थी और यहाँ पे रन बनाना और चेज करना भी टफ हो गया था। तो देखना होगा हाल अभी तक का हालात कैसे हैं, ठीक है गाइस। तो ये तो थी इस पिच की कुछ एनालिसिस। अब आइए अगर मैं और भी एनालिसिस पे नजर डालूँ तो वो कुछ इस प्रकार है। सेशंस के ऊपर नजर डालूँ तो छः ओवर में यहाँ पे बनते हैं सैंतालीस रन पहली पारी में, चालीस रन दूसरी पारी में, ठीक है गाइस। दस ओवर में यहाँ पे बनते हैं छिहत्तर रन पहली पारी में, इकसठ रन दूसरी पारी में। पंद्रह ओवर में यहाँ पे बनते हैं पहली पारी में एक सौ तेरह रन, दूसरी पारी में एक सौ चार रन। बीस ओवर में यहाँ पे बनते हैं पहली पारी में एक सौ सत्तर रन, दूसरी पारी में एक सौ छब्बीस रन। मतलब ह्यूज डिफरेंस है गाइस। तो जिसको भी सेशंस खेलना है मेरे टेलीग्राम चैनल में आ जाइएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है दोस्तों आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज्वाइन हो जाएगा। फ्री में आपको सेशन दिया जाता है, कभी भी Solution hub की तरफ से एक भी रुपये नहीं मांगा गया है, चाहे मेरे कोई भी चैनल हो, डॉली बैटिंग Solution hub, कहीं पे भी आपको एक रुपया भी नहीं मांगा जाएगा। फ्री में आपकी सेवा की जाती है गाइस। तो बस फ्री में ही आपको बताया जाता है, फ्री में ही आपको बताया जाएगा जब तक हो सके, ठीक है गाइस। तो फटाफट जो है चैनल में ज्वाइन हो जाओ, दिए गए लिंक से ही ज्वाइन हो जाना, क्योंकि वही मेरा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलता है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। वैसे तो फेक तो लोगों ने इतने बना लिए हैं कि लोगों के सर पे जितने बाल नहीं होते उतने तो मेरे नाम पे टेलीग्राम में फेक चैनल है, ठीक है गाइस। और मेरा जो दूसरा चैनल है डॉली बैटिंग टिप्स नाम से, उसका लिंक मैं जब भी डाला करूँ अपने Solution hub चैनल्स में तो ज्वाइन हो जाया करो ईमानदारी से, क्योंकि मेरा ही चैनल है। मैं चाहता हूँ जितने भी लोग मुझे Solution hub में फॉलो करते हैं ना, सभी के सभी जो है डॉली बैटिंग टिप्स चैनल में जरूर ज्वाइन हो जाए, चाहे कुछ भी हो, ठीक है गाइस। क्योंकि कोई भी Match Prediction आपको कहीं पे भी मिल सकती है मेरे द्वारा, ठीक है गाइस। तो ये तो थे सेशंस की बातें, तो ये तो थी सेशंस की बातें दोस्तों। अब आइए डिटेल्ड पिच रिपोर्ट पे नजर डालते हैं और देखते हैं शारजाह की पिच कैसी है, मतलब क्या आंकड़े कहते हैं। तो टी ट्वेंटी के आंकड़े देखेंगे हम। तो जो टी ट्वेंटी के आंकड़े हैं दोस्तों वो मैं आपको बताऊं, उनतीस मुकाबले हुए हैं, सोलह जीते हैं पहले बल्लेबाजी ने, बारह जीते हैं बाद में बल्लेबाजी ने, एक टाई रहा है। तो चेज यहाँ पे दिखा रहा है टफ रहता है, क्योंकि दोस्तों मैंने बताया ना वो थोड़ी पिच स्लो हो गई थी बाद में। एक सौ इक्यावन रन दोस्तों जो एवरेज स्कोर रहता है। अफगानिस्तान का हाईएस्ट है दो सौ पंद्रह रन छः विकेट के नुकसान पे इस ग्राउंड पे अफगानिस्तान का हाईएस्ट है। हांगकांग का लोएस्ट है अड़तीस पे ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न की बात करूँ, डेढ़ सौ से कम पंद्रह बार, डेढ़ सौ से एक सौ उनहत्तर के बीच का स्कोर पाँच बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच का स्कोर छः बार, एक सौ नब्बे से ऊपर स्कोर तीन बार बन चुका है, ठीक है इस तो ये तो थी पिच रिपोर्ट। अब आइए दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन पर डालते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन पर डालूँ तो सईम अयूब, मोहम्मद हारिस, शान मकसूद नंबर तीन, ठीक है गाइस।
नंबर चार आज़म खान, नंबर पाँच तैयब ताहिर, नंबर छः इमाद वसीम, नंबर सात शादाब खान, नंबर आठ उसामा मीर, नंबर नौ नसीम शाह, नंबर दस जमान खान, नंबर ग्यारह ईसानुल्लाह। ठीक है गाइस, वहीं अगर मैं अफगानिस्तान की प्लेइंग इलेवन पर डालूँ तो रहमतुल्लाह गुरबाज ओपनिंग करेंगे उस्मान गनी के साथ, इब्राहिम जादरान नंबर तीन, नजीबुल्लाह जादरान नंबर चार, करीम जन्नत नंबर पाँच, मोहम्मद नबी नंबर छः, अजमतुल्लाह उमरजई नंबर सात, गुलाबुद्दीन नईब नंबर आठ, राशिद खान नंबर नौ, फैज़ल हक फारूकी नंबर दस, नवीन उल हक नंबर ग्यारह। ठीक है गाइस, तो ये तो थी दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन। एक तरफ अफगानिस्तान की सीनियर टीम है तो एक तरफ पाकिस्तान की बी टीम आप कह सकते हैं। पूरा का पूरा पीएसएल का टैलेंट खिलाया इन्होंने। तो मैं तो जैसा कह रहा हूँ तीन मैच में से एक मैच तो जरूर हारेगा पाकिस्तान। ठीक है गाइस, तो वो देखना है वो कौन सा मैच होगा। ठीक है गाइस, तो आगे प्रेडिक्शन भी बताऊंगा, उसे बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल में, आपको जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिख रहा होगा, फटाफट ज्वाइन हो जाए, क्योंकि कई बार क्या होता है टॉस के बाद अगर कोई मैच में चेंज होता है ना तो उसकी अपडेट मैं अपने टेलीग्राम में देता हूँ। और आपको मेरे टेलीग्राम में दोस्तों टॉस की प्रेडिक्शन, सेशन की prediction, proper loss cut book set, पूरी एंट्री दी जाती है मैच में कब लगाना है, कितने लिमिट से लगाना है, तो सब कुछ फ्री में दिया जाता है। तो वो तभी पॉसिबल होगा जब आप मेरे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो पाएंगे। और उसका लिंक जो दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, तो ज्वाइन हो जाइए मेरे टेलीग्राम में। और ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन होना चाहते हैं तो मेरे द्वारा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया जाता है ना गाइस, उसी से ज्वाइन होना, क्योंकि यार लोगों के सर पे उतने बाल नहीं होते जितने तो लोगों ने मेरे नाम पे फेक चैनल बना दिए हैं। मतलब वो कुछ वही लोग होते हैं जो मेहनत नहीं करना चाहते और दूसरों के नाम का फेम लूटना चाहते हैं, तो गाइस बस फेक चैनल बना लेते हैं। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि मेरे द्वारा जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में जो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया जाता है ना, उसी से ज्वाइन हो, क्योंकि वही ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल का लिंक है कि जो मेरे द्वारा खुद दिया जाता है। और इसके अलावा आपको कहीं पे भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे आपको जो है Solution hub के नाम पे कोई चैनल मिले तो आपको ज्वाइन नहीं होना है। जब तक मैं वीडियो में अगर ज्वाइन होना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आओ, कमेंट बॉक्स में आओ और ज्वाइन हो जाओ, वही मेरा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल का लिंक है। पता क्या होता है, इससे अगर आप किसी फेक चैनल में ज्वाइन होंगे तो आप कहेंगे Solution hub आपने पाँच सौ हज़ार रुपये लिए प्रेडिक्शन बताने में, जो कि मेरा काम नहीं है, मैं आप लोगों को फ्री में देता हूँ। ठीक है गाइस, तो यार तो फिर मेरे नाम पे कोई पैसे ले तो गलत बात है ना वो, तो इसलिए मैं कहता हूँ आप बचे रहो, क्योंकि फिर मुझे लोग आगे कमेंट करते हैं आपने पैसे दिए, पैसे तो मैं ले ही नहीं रहा गाइस। ठीक है, और एक बात और दोस्तों, मेरा जो दूसरा चैनल है डॉली बैटिंग टिप्स, उसका लिंक मैं जब भी डाला करूँ Solution hub चैनल में ज्वाइन हो जाया करिए, क्योंकि वो मेरा ही चैनल है गाइस। ठीक है, और एक बात और बताऊंगा कि जब भी मैं लिंक डालूँ ज्वाइन हो, क्योंकि वहाँ पर भी आपको जो है बेस्ट से बेस्ट प्रेडिक्शन दी जाती है मेरे द्वारा। तो कोई भी मैच प्रेडिक्शन जो है कभी भी किसी भी चैनल में आ सकती है। कि आप लोगों का काम है जब भी मैं प्रमोट करूँ अपने दूसरे चैनल डॉली बैटिंग टिप्स को, तो आप लोग ज्वाइन हो जाएँ। ठीक है गाइस, तो ज्वाइन हो जाए करिए। और गाइस एक बात और, मेरी जो है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशंस आपके पास जो है सबसे पहले आया। क्या होता है ना, अगर आप बेल आइकन नहीं दबाएंगे तो नोटिफिकेशंस आपके पास सबसे पहले नहीं आएगी, तो आप मेरी वीडियो अपडेट जो है मिस कर देंगे।
तो पूरा वीडियो देखा करिए और स्किप मत करा करिए। बहुत से लोग क्या करते हैं, स्किप करके ना सीधा मैच विनर पे आ जाता है। तो गाइस ये जो वीडियो है चाहे कितने भी मिनट की बने, बारह तेरह मिनट जितने मिनट की बने, आप पूरा देखा करिए, क्योंकि आप यहाँ से ना कुछ ना कुछ सीख के ही आएंगे, आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। तो गाइस मेरे हिसाब से जो टीम मुकाबला जीतेगी वो होगी पाकिस्तान। जहाँ दोस्तों पाकिस्तान ही मुकाबला जीतेगी मेरे हिसाब से। हालांकि फाइनल प्रेडिक्शन मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा आफ्टर द टॉस. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Okay guys, till the next video, enjoy life.